वेलकम गाईस तो इस वीडियो में मैं आप लोग अगा स्वागत करता हूँ इस वीडियो में आप लोग जानने वाले हैं इन वर्सन के बारे में सब्सक्राइब है राजा होता तो और थार्ड हम यूज करेंगे कंडेशनल टाइप 3 यह भी अन्रियल होता है इसलिए हम यूज करेंगे हैड का स्टार्टिंग में हैड ही मैट मी मतलब अगर वह मुझसे मिला होता तो थेक है इस वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं आप वर्सन किस परकार से होंगे वह मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा सभी conditional sentences के इन वर्सन मैं आप लोगों को इस वीडियो में पूरा करवा दूँगा तो देखिए conditional sentences जो है real जो real होते है जीरो और first लेते पहले देखिए यह जैसे first का example है if उसके बाद हम लगाते है present indefinite उसके बाद future indefinite ठीक है लेकिन हम first में models का भी use करते हैं संभावना आदी दिखाने के लिए ठीक है अगर आप math जीत जाओगे तो आपको इनाम मिलेगा ठीक यह हम कहें अगर आप math जीत जाते हैं तो आपको इनाम मिलेगा दोनों में से आप गा वाला sense समझे चाहे ता है ती है ते है वाला sense समझे आएगा तो present indefinite ही देखिए if you win the match you will get a reward ठीक है if you win the match you will get a reward एक तो आप इस परकार से बना सकते हैं यह आप कह सकते है if की जगह आप सीधा should लगा सकते real वाले condition में ठीक है जो भी real होगा ठीक है conditional sentences में जो भी real होगा उसमें आप should का यूज़ कर सकते जैसे कि should you win the match अगर आप match जीतते हैं you will get a reward आपको एक इनाम मिलेगा पुरुसकार मिलेगा इस परकार से ठीक है तो आप if की जगह should का यूज़ कर सकते हैं आगे कुछ और example देता हूँ आपको देखी जैसे कि if you go there अगर आप वहाँ जाते हैं please inform me तो मुझे inform करना आप बना सकते है should you go there please inform me अगर वहाँ आएगा तो मैं आपको बता दूंगा if he comes I will inform you आप बना सकते है should he come I will inform you अब इफ की जगह should को सीधा प्लेस कर सकते हैं आप लोगों को ये structure तो यादि होगा if plus subject plus were plus object ठीक है अब उसके बाद जो result clause है उसमें subject would वर्द की first form और other words ये क्या होते हैं ये structure unreal होता है इससे conditional type to के sentences बनाया जाते हैं ठीक है देखिए जैसे अगर मैं उसका दोस्त होता तो मैं उसकी मदद करता if I were his friend I would help him आप इससे बना सकते हैं इस structure से were फिर subject फिर object फिर कोमा लगाएंगे उसके बाद subject would वर्द की first form and other words जैसे है were I his friend I would help him ठीक है तो आप work I use कर सकते है structure के अनुसार work के बाद तुरण subject लगाएंगे ठीक है ऐसे बना सकते हैं देखिए example है अगर मैं राजा होता तो मैं महल में होता if I were a king I would be in a palace ठीक है या आप बना सकते है were I a king I would be in a palace तो आप लोग दोनों परकार से बना सकते हैं ठीक है आप work I use कर सकते हैं लेकिन work के तुरण बाद subject लगाना पड़ेगा उसके बाद object ठीक जैसे कि अगर मैं एक film star होता तो मेरे बहुत सारे परसंसक होते आप कह सकते हैं if I were a movie star I would have a lot of fans were I a movie star I would have a lot of fans ठीक है अब देखिए तीसरा structure है if plus subject plus head plus work की third form plus other word ठीक है उसके बाद कोमा लगा के subject would have plus V3 उसके बाद other words यह conditional type 3 का structure है जो की unreal होता है जिसमें हम पच्चतावा करते हैं कि हमने यह किया होता तो यह होता ठीक है इस प्रकार से जो की कभी नहीं बदल सकता जो हो चुका वो हो चुका अगर तुम यहां आये होते तो मैं तुमसे मिला होता if you had come here if you had come here I would have met you यह आप इस structure का यूज कर सकते हैं had plus subject plus verb की third form plus other words और फिर को मा लगाएंगे फिर जैसा है यह वदर इस्ट्रक्टिर वो ही subject would have verb की third form फिर other words ठीक had you come here I would have met you अगर मैं बाजार गया होता तो सब्जिया खरीद लेता यह खरीद चुका होता ठीक है if I had gone to the market I would have bought vegetables यह आप बना सकते हैं had I gone to the market I would have bought vegetables अगर वो मुझसे मिला होता तो मैं उसे घर आने के लिए कह देता if he had met me अगर वो मुझसे मिला होता तो मैं उसे आने के लिए कहता ठीक है had he met me इस परकार से बना सकते हैं had he met me I would have asked him to come home तो मैं उसे घर आने के लिए कह देता अब देखिए इसे अगर आप कहना चाहे कि मैं उसे अपने साथ घर आने के लिए कह देता तो simply आप बना सकते हैं जैसे कि अगर वो मुझसे मिला होता तो मैं उसे अपने साथ घर आने के लिए कह देता आपको कुछ नहीं करना देखिए सिर्फ आपको विद मी लाष्ट में लगा देना है तो क्या हो जाएगा अब मेरे साथ आने को ठीक है देखिए had he met me इस परकार से बना सकते हैं I would have asked him to come home with me तो मैं उसे अपने साथ घर आने को कह देता लेकिन न वो मुझसे मिला न मैंनो उससे कहा तो उमीद करता हूँ यह वीडियो आप लोगे लिए काफी helpful होगी और आप लोगों ने अच्छे से इन वर्सन को समझ लिया होगा सभी conditional sentences के तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही उमीद करता हूँ यह वीडियो आप लोगों ने काफी helpful होगी तो थैंक्स वर वाचिंग टेक केर बाई